नमस्कार दोस्तों, SBI की tax saving fix deposit account के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, जिसे आप लोग कहते हैं SBI की tax saving scheme 2006 भी। यहाँ पे दोस्तों कौन लोग इसको खुलवा सकते हैं, कितना आप लोग को टैक्स बचाने का मौका मिलता है, क्योंकि अगर हम tax saving की जहां बात आ जाती है हम उस स्कीम में थोड़ा सा इंटरेस्ट लेते हैं, क्योंकि दोस्तों हमें टैक्स बचाना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस समय जब हमें टैक्स भरने का समय नजदीक होता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को वीडियो को शुरुआत करने से पहले ही बता दूं कि यहाँ पे आप लोगों की 80C section लगता है इनकम टैक्स Department का, जो कि आप लोगों को 1.5 लाख रुपए तक का अमाउंट देता है प्रति वर्ष, यानी कि एक वित्तीय वर्ष में बचाने का। तो अगर आप लोग 1.5 लाख रुपए बचाना चाहते हैं टैक्स देने से, तो आप लोग यहाँ पे इस स्कीम को चूज कर सकते हैं, SBI की tax saving fix deposit scheme को चूज कर सकते हैं। चलिए हम लोग थोड़ी डिटेल में बात करते हैं कि कौन खुलवा सकता है, क्या-क्या लिमिटेशन है और क्या-क्या चीजें आप लोगों को यहाँ पे मिल जाती हैं। आप देख रहे हैं दोस्तों the Indian fever channel और मैं हूं रवि। आप सभी का एक बार फिर से हमारे और आपके the Indian fever channel स्वागत करता हूं। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, अगर आप लोगों का भी इंटरेस्ट है इन्वेस्टमेंट और टेक्नोलॉजी को सीखने और समझने के लिए, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें। आने वाली हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले आएंगी। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें SBI की tax saving fix deposit scheme के बारे में, तो ये दोस्तों आप लोगों के लिए 2006 में लाया गया था। ये डिजाइन किया गया था आप लोगों के लिए टैक्स बचाने के लिए और साथ ही आप लोगों को लाभ भी देने के लिए कि आप लोग Fix deposit के रूप में यहाँ से अच्छा खासा पैसा भी निकाल सके। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों का मिनिमम इन्वेस्टमेंट एक साल में 1000 रुपए और मैक्सिमम आप लोगों का 1.5 लाख रुपए है, यानी कि 1.5 लाख रुपए से ज्यादा आप लोग एक वित्तीय वर्ष में नहीं डाल सकते हैं। और वहीं पे कुछ और इसकी मिनिमम और मैक्सिमम की बात कर ले तो यहाँ पे इसका मिनिमम टेनर, जिसे आप लोग कार्यकाल कहते हैं या फिर आप लोग कह लीजिए कि इसकी एक सीमा कहते हैं, जो मिनिमम होगी वो आप लोगों की 5 साल की खुलवा सकते हैं और मैक्सिमम इसकी 10 साल तक ले सकते हैं, यानी कि 5 से 10 साल के बीच में आप लोग कोई भी टेनर चूज कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं उन लोगों के लिए जो लोग सोच रहे हैं भैया कि कौन लोग खुलवा सकते हैं और क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो दोस्तों पैन कार्ड यहाँ पे आप लोगों का मेन डॉक्यूमेंट है। अब पैन कार्ड उन्हीं लोगों का बनता है जो इंडियंस होते हैं और जो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो अगर दोस्तों आप लोग इंडियन सिटीजन हैं, अगर आप लोग हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली से बिलोंग करते हैं, अगर आप लोगों का पैन कार्ड है, ये डॉक्यूमेंट्स है, तो आप लोग यहाँ पे खुलवा सकते हैं। और दोस्तों अगर Fix deposit का नाम सामने आता है तो हमारे दिमाग के अंदर ये क्वेश्चन आता है कि कितना हमें वहां से ब्याज मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे SBI की tax saving fix deposit 2006 में आप लोगों को 6.85% तक का ब्याज मिल जाएगा। और वहीं पे अगर आप लोग सीनियर सिटीजन है, 60 साल को पार कर चुके हैं, तो आप लोगों को यहाँ पे 0.5 का इंसेंटिव मिल जाएगा, यानी कि आप लोगों को जो ब्याज है वो मिलेगा आप लोगों को 7.35% तक का।
और वहीं पे दोस्तों कुछ और इसके बेनिफिट के बारे में बात करें तो अगर आप लोग सेविंग अकाउंट से हट करके कुछ लोन लेना चाहते हैं तो आप लोग SBI की fix deposit tax saving scheme पे लोन भी ले सकते हैं। आप लोगों ने जितना भी अमाउंट फिक्स किया होगा उस अमाउंट का 70% तक आप लोग यहाँ पे लोन उठा सकते हैं, या फिर आप लोग कह लीजिए जितना भी आप लोगों का अमाउंट होगा आप लोगों के Fix deposit account में वो आप लोगों का उसका 70% तक लोन यहाँ पे उठा सकते हैं। तो यही सारी डिटेल थी दोस्तों जो कि आप लोगों को SBI का tax saving fix deposit scheme 2006 के बारे में जानना था। अगर आप लोगों का कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो तो नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा, या फिर अगर आप लोग कोई वीडियो चाहते हो या फिर किसी टॉपिक पे आप लोग जानना चाहते हो डिटेल तो आप लोग वो भी नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आप लोगों की जरूर हेल्प करूंगा। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो ने हेल्प करी हो लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें। अगर आप लोगों की हेल्प हुई है तो हो सकता है उनकी भी हेल्प हो सकती है। चैनल पे नए आए हैं और इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक हमेशा आती रहेंगी। आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो मिलता हूं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।